हमने इसके पहले बायो सावर्ट्स लॉ पढ़ा है। dB is equals to mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square. इस बायो सावर्ट्स लॉ का जो दूसरा एक एप्लीकेशन है, हमने इसके पहले एक एप्लीकेशन की बात की है कि सर्कल के सेंटर में एक सर्कुलर करंट कैरिंग कंडक्टर के सेंटर में mu zero N I upon twice A या mu zero I, mu zero I upon twice A, N I वाला भी एक फॉर्मूला बनता है, तो mu zero I upon twice A ये हमने पढ़ लिया था, है ना। अब हम लोग एक स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर लेंगे, स्ट्रेट वाला। हमने बायो सावर्ट्स लॉ के स्टार्टिंग में जो कंडक्टर लिया था, देखो वो टेढ़ा कंडक्टर था कुछ। अब हम लोग एक स्ट्रेट कंडक्टर लेंगे। स्ट्रेट कंडक्टर स्ट्रेट वायर होता है, स्ट्रेट वायर होता है, उसमें से करंट फ्लो हो रहा है और किसी एक पॉइंट पे हमें मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। मान लेते हैं कि ये है वो स्ट्रेट वायर। अब स्टार्ट हो चुका है, अब ध्यान देंगे, पूरा आपको जुबानी याद कराऊंगा मैं, समय लगेगा तो भी चलेगा। <clears throat> ये कोई स्ट्रेट कंडक्टर है दोस्तों, इससे कुछ दूर पे एक पॉइंट है P। इस पॉइंट P पे हमको मैग्नेटिक फील्ड फाइंड करनी है। ये जो पॉइंट P आप देख पा रहे हो, इसी पे हमको मैग्नेटिक फील्ड पॉइंट, अ, फाइंड करनी है। हम यहां पे इस वायर पे कोई भी एलिमेंट लेकर उसको सॉल्व कर सकते हैं, किसी भी एलिमेंट से हम उसको सॉल्व कर सकते हैं। मतलब क्या है सर, ये एक वायर है एक्स वाई नाम का। देखो किसी भी डेरिवेशन के दो फेज होते हैं। पहला फेज तो इसमें जाता है कि ये पढ़ाया क्या जा रहा है और कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। दूसरा फेज आप धीरे-धीरे ध्यान देना शुरू करते हो और चीज़ें क्लियर हो जाती। तो दोनों फेज से हम गुजरते हैं, टेंशन नहीं लेना है, बस ध्यान बनाए रखना है, everything will be clear. Second phase आएगा, देखते रहो। This is X, this is Y, pay attention. इसमें से फ्लो हो रहा है करंट, ऊपर के तरफ मैं ले रहा हूं, मतलब नीचे नेगेटिव डायरेक्शन हो जाएगी, ऊपर पॉजिटिव। याद रहे मेरा ये शब्द नेगेटिव एंड पॉजिटिव, बाद में मैं पूछूंगा मैंने क्यों यूज किया था। मैंने पॉइंट ले लिया P, जिसके ऊपर करना है फाइंड हमको मैग्नेटिक फील्ड इस वायर के वजह से। बोलो बात समझ में आई? बोलो बात समझ में आई? <clears throat> So magnetic field at a point P due to straight current carrying wire या due to straight current carrying conductor. So we can write the heading, आप लोग भी लिख सकते हैं, magnetic field at a point, At a point due to, due to straight current carrying conductor, straight current carrying conductor. हमारी हेडिंग आप लोगों को समझ में आई है या नहीं, प्लीज बता दो कमेंट करके, जो भी लोग लेक्चर कर रहे हैं। ओके, देखेंगे आप लोग। अब <clears throat> हम लोग अब क्या करेंगे, एक स्मॉल एलिमेंट ले लेंगे अपने मन से, इस वायर पे कहीं पर भी, कहीं पर भी पूरा ध्यान बनाए रखना है। हमने यहां ले लिया बच्चों, हमने ये स्मॉल एलिमेंट यहां पर ले लिया। एंड डोंट फॉरगेट कि ये स्मॉल एलिमेंट कौन सा है। यस, इसकी स्मॉल लेंथ हमने ली थी डीएल, याद आ रहा होगा, बायो सावर्ट्स लॉ का ही एप्लीकेशन है। और पोजीशन वेक्टर क्या होता है, लेट मी एक्सप्लेन फर्स्ट। मैं अभी क्लास में आपके सामने बैठ के, आ, खड़े रह के पढ़ा रहा हूं और आप लोग सब मेरे सामने हो। मुझसे आपकी पोजीशन के लिए एक स्ट्रेट लाइन जाती होगी, जा रही होगी, आपके डायरेक्शन में जा रही होगी। हर बच्चा जो यहां पर बैठा है, हर किसी से मुझ तक एक स्ट्रेट लाइन आ रही होगी। वो आपका पोजीशन वेक्टर है मेरे एक्सिस के रिस्पेक्ट से। अब यहां ये एक्सिस जो खुद ही है वो स्ट्रेट लाइन ही तो है, स्ट्रेट वायर ही तो है, खुद ही अपने एक्सिस पे है, है ना। उससे इस एलिमेंट से लेंथ डीएल से, ध्यान से सुनना, यही, यही रीजन है, ध्यान से सुनना, डीएल वहां से पॉइंट पी का पोजीशन वेक्टर क्या ये है, क्या ये है? क्या बच्चों मैं यही एलिमेंट नीचे ऊपर कहीं भी ले सकता हूं, पर पूरे वायर में ही लेना होगा। सही बात है, समझ में आ रहा है? ये उसका क्या है, पोजीशन वेक्टर। बताइए क्या है पोजीशन, जिसको हम आर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? चलिए बायो सावर्ट्स लॉ के बेसिक में आते हैं। देखिए, मैंने इस तरह का कुछ वायर बनाया था और मैंने यहां एक एलिमेंट लिया था, याद है आपको, और इस पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड फाइंड कर रहा था।
ये जो था ये, ये था आर, क्या ऐसा ही लग रहा है? वो भी डायग्राम लगभग सेम है, लेंथ एलिमेंट से पॉइंट पी। मैंने ये वापस क्यों बनाया उसके पीछे का रीजन थोड़ी देर में समझ में आ जाएगा। ये था डीएल, और याद करो बायो सावर्ट्स लॉ में डीएल क्रॉस आर जो था, इसका मतलब था कि जो एंगल थीटा है वो एल और आर के बीच होगा, डीएल और आर के बीच। तो हमने डीएल से एक टेंजेंट बनाया था, याद आया आपको, और हमने उसको एंगल दिया था थीटा। सो दोस्तों ये तो सीधी लाइन है, है ना, तो डीएल से पास होने वाला टेंजेंट सीधी लाइन से ही तो जाएगा। तो डीएल और आर के बीच जो एंगल आएगा वो आएगा थीटा। बोलो चमका, समझ में आ गई बात? मैं इसके रेस्पेक्ट से आपको ये बात समझाते चल रहा हूं। डीएल और आर के बीच एंगल होना चाहिए थीटा, यही बायो सावर्ट्स लॉ कहना चाहता है हमेशा, याद रहे। जिस एलिमेंट में से करंट जा रहा है, जिसकी, जिसकी मैग्नेटिक फील्ड यहां आप फाइंड कर रहे हो, वहां और आर के बीच में एंगल होना चाहिए थीटा। तो अब तक के डायग्राम की कहानी, R is the position vector of point P from DL, right, am I right? हम इसे पॉइंट ओ ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। Theta is the angle between DL and position vector R, DL and position vector R. क्या आप लोगों को ये पूरी बातें समझ में आई, मैंने क्या कहा, क्लियर है इतना? अभी इसमें आगे का जो कंस्ट्रक्शन है वो धीरे से बताऊंगा, तब तक आप हेडिंग और ये जल्द से जल्द नोट करें। इसे आप अंडरस्टैंडिंग के लिए समझ सकते हैं, ये बायो सावर्ट्स लॉ में मैंने आपको डायग्राम बताया था। आगे बढ़ते हैं। बायो सावर्ट्स लॉ अपने मन में एकदम फिट कर लो। dB is equals to mu zero upon four pi I dl sine theta upon R square. Yes, याद है, I dl sine theta upon R square. Lecture देखा मानसी? ठीक, देखिए, चलिए देखिए यहां पर अब ध्यान दीजिए सब लोग। <clears throat> Biot Savart's law is given by dB is equals to mu zero upon four pi. मैं गारंटी देता हूं चीजें याद हो जाएंगी, डेरिवेशन बड़ा है और टफ लग सकता है, टफ लग सकता है अगर ध्यान नहीं दोगे तो। यहां ये साइन थीटा, आप ही की बैच में से एक बच्चे को डाउट था कि सर आइडियल साइन थीटा था तो ये क्यों आया, मुझे मैसेज आया था। तो वो इसलिए आया क्योंकि जब <clears throat> आप देखिए ये आई है, ये डीएल साइन थीटा है, ये आर स्क्वायर, ये पोजीशन वेक्टर आर के अलोंग था। याद करो वेक्टर फॉर्मेट में जो मैंने बताया, इसी वेक्टर फॉर्मेट को आप लिखते हो, ये यूनिट वेक्टर आर को आप लिखते हो bar R upon mod of R.
तो आर स्क्वायर इंटू आर को क्या करते हो? आर क्यूब, है ना। सो ये ऊपर क्या बचा? I D L sine theta bar R upon नीचे क्या बचा? आर क्यूब. तो ये जो थीटा है, sorry, sine theta bar R, ये जो थीटा है ये डी एल और आर के बीच, डी एल और आर के बीच। जब आप बार पी क्रॉस बार क्यू लिखते हो तो उसका मतलब होता है पी क्यू साइन थीटा। ये याद रहे, ये वेक्टर्स के बहुत ही सिंपल और बेसिक रूल्स। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं। देखिए अब इसमें जितने कंपोनेंट्स हैं ना उसको हम बदलने वाले हैं बच्चों। हम साइन थीटा को बदलने वाले हैं, हम डीएल को बदलने वाले हैं। थीटा को देखिए मैं कैसे बदलने वाला हूं। अब आप कंस्ट्रक्शन देखिए, बायो सावर्ट्स लॉ आपके सामने लिख दिया गया है। मैं क्या करूंगा, इस वायर को दो पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। प्लीज पे अटेंशन बेटा। इससे इस पे एक परपेंडिकुलर कंपोनेंट बनाते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियसली ये कितना डिग्री होगा? 90। अब एक ट्रायंगल 180 का होता है, तीनों एंगल मिला लो तो 180। तो ये थीटा, ये 90, ये थीटा, ये, तो इसकी भी तो कोई वैल्यू आएगी। एक काम करते हैं, इसको हम लेने वाले हैं फाई, और हमारा आंसर इसके रूप में नहीं बल्कि इसके रूप में आने वाला है। ध्यान से सुनना है, मैग्नेटिक फील्ड इसके रूप में नहीं बल्कि इसके रूप में आने वाले हैं। बहुत इजी आंसर हो जाएगा, सब लोग ध्यान से सुनना, प्लीज पे अटेंशन। तो सर थीटा को फाई बदलने वाले हैं, यही तो जादू है इसका, इस डेरिवेशन का। थीटा को फाई में बदलने वाले हैं, देखते रहिए। डेरिवेशन ही पढ़ाना रहता तो 3 मिनट लगते थे, खत्म हो जाता था। पर कॉन्सेप्ट क्या है, याद कैसे रखेंगे अगर हम अटक गए तो, इसलिए मैं इतना एक्सप्लेन कर रहा हूं। थीटा को किसमें बदलने वाले हैं? फाई। ये मंत्र याद रखना है, यही इसका मंत्र है, इसी पे ये काम करता है। अब देखिए, अब ध्यान से सुनिए, थीटा प्लस 90 प्लस फाइव, ये आप लोग याद रखने के लिए करना, कहीं अलग से लिख लेना, 180 डिग्री, राइट। मुझे थीटा की वैल्यू चाहिए आपसे, थीटा की वैल्यू चाहिए। Yes exactly, very good. So theta यहीं रखेंगे, फाइव उधर जाएगा, 90 उधर जाएगा। पहले से 180 था, प्लस 90 उधर गया तो, पहले से प्लस फाइव है उधर गया तो भाई 180 माइनस 90 minus five, that is theta. How much is theta? 90 minus five. याद रहेगा ये, याद रहेगा ये। थीटा इज 90 माइनस फाइव, मतलब हमने ये सीख लिया कि थीटा हमें कितना मिला है, कहीं और लिखता हूं मैं, थीटा हमें कितना मिला है? 90 माइनस फाइव। थीटा हमें मिला है 90 माइनस फाइव। ओके गाइस, ठीक है, याद रहे ये बात, थीटा कितना मिला है, ये अभी काम आने वाला है आप लोगों को, ठीक है, मैं आगे बता रहा हूं।
<clears throat> आइए कॉस फाई की वैल्यू निकाल लेते हैं। मैं इसका नाम ए दे रहा हूं, ये जो यहां से यहां की वैल्यू है उसको ए दे रहा हूं। इस पॉइंट से इसके एंड तक की जो लेंथ है उसको एल ले रहा हूं, मतलब मैंने मेरा कंडक्टर इसको मान लिया है, ठीक है। उसके बाद लोअर लिमिट से अपर लिमिट इंटीग्रेट कर दूंगा, पूरा कंडक्टर आ जाएगा। क्लियर हो रहा है? देखिए यहां से लेके यहां तक की लेंथ को एल मान लिया गया है। अब इस ट्रायंगल में मुझे कॉस फाई की वैल्यू बताओ। मैंने क्या बोला, मैं किसको किस में बदलने जा रहा हूं, मंत्र क्या है? थीटा को, जो ये आप बायो सवार्ट्स लॉ में थीटा देख रहे हो, इसको मैं फाई में कन्वर्ट करने जा रहा हूं। ध्यान से सुनना है सबको। बोलिए कॉस फाई का फॉर्मूला क्या होता है? Adjacent upon, yes exactly, adjacent upon hypotenuse. बच्चों ध्यान देना है, कॉस फाई एडजेसेंट कौन है? ए, हाइपोटेनियस कौन है? आर, है ना। सो हम क्या लिख सकते हैं? Cos phi is equals to, बोलो, बोल नहीं रहे हो तो फिर अब हमें आर की वैल्यू निकाल लेनी है। किसकी वैल्यू निकाल लेनी है? ओके, सब लोग ध्यान दें, आर को डिवीजन से मल्टीप्लीकेशन कर दो, कॉस फाई को इधर भेज दो, तो क्या हो जाएगा? R is equals to A upon, क्या हमने आर की वैल्यू निकाल ली? देखिए ये आर कहां जाने वाला है, ये दिख रहा है, दिख रहा है, यहां जाने वाला है। जैसे ये साइन थीटा दिख रहा है वो भी बदलने वाला है। अब समझे आप लोग हम क्या करने जा रहे हैं? हम इनके टर्म्स को बदलने जा रहे हैं, थीटा को फाई में बदलने जा रहे हैं, थीटा को फाई में बदलने जा रहे हैं, याद रहे। <clears throat> So R is equal to A upon cos phi, that's it. हमें आर मिल गया है, अब हम आर स्क्वायर भी निकाल पाएंगे। यहां तो आर स्क्वायर है ना, तो हम भाई A square upon cos square phi निकाल लेंगे। आइए हम लोग डीएल का खिलवाड़ करें। सर डीएल के साथ कैसे खेलेंगे बताता हूं। पहले आप एक काम करो, टैन फाई निकालो। देखो इधर अलग अलग बुक्स में अलग अलग मेथड है, हम अपने मेथड से चल रहे हैं, ठीक है। चलिए देखिए टैन फाई निकालो। टैन फाई इज अपोजिट, तो एडजेसेंट क्या है? ए है, तो मैं क्या लिख सकता हूं? Tan phi is equal to L upon, so L की वैल्यू आ गई क्या? क्या आ गई बोलो? ए इधर आया, क्या आ गई? ए, है ना। सर हमें एल तो नहीं चाहिए, हमें तो डीएल चाहिए। हाँ आप ही बोले यहां सब्स्टिट्यूशंस करनी है, यहां तो डीएल है, एल है क्या यहां पे कि डीएल है? ये क्या है, एल है या डीएल है? डीएल है। देखिए डिफरेंशिएटिंग बोथ द साइड्स, दोनों तरफ डिफरेंशिएट करेंगे। क्या करेंगे? डिफरेंशिएट। अगर दोनों तरफ डिफरेंशिएट करते हैं तो एल का क्या हो जाएगा? डीएल। ए का रहेगा ए, टैन फाई का sec square phi d phi.
Tan phi का डिफरेंशिएशन क्या है? Sec square phi d phi. Anybody online, किसी को पता है? यस एग्जैक्टली, देखो शिंदे ने मैसेज किया, पीयूष शिंदे ने। टैन फाई का डिफरेंशिएशन क्या है? Sec square phi d phi. नहीं पता? सुनो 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 सुनो, टैन थीटा का जब आप डिफरेंशिएट करते हो किसी भी थीटा के रेस्पेक्ट से तो आंसर आता है sec square theta d theta. Theta का भी डिफरेंशिएशन, अभी मेरा थीटा क्या लिया मैंने? फाई, तो इसलिए sec square phi d phi. समझ गए आप मेरी बात को? क्यों? ना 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 ना, हम विथ रिस्पेक्ट टू वो थोड़ी कर रहे हैं, इट इज चेंजिंग ना, it is changing from lower limit to upper limit. देखिए तो आप लिखेंगे sec square phi d phi. बेटा फाई हर पॉइंट पे चेंज हो रहा है, सेम नहीं है। जैसे मान लो मैं अगर यहां से लूं रजत तो ये एक अलग फाई है, देखो एंगल देखो, और अगर यहां से लूं तो एक, मैं किसी भी पॉइंट पे लूं तो फाई अलग है। तो how will you make it one? You can't make it one. अभी उसका भी काम है अपने को। तो ये हो गया a sec square phi d phi is equal to, क्या हमारे पास डीएल की भी वैल्यू आ गई बच्चों? तो अब तक एक बात देखेंगे कि हमारे पास किन किन चीजों की वैल्यू आ चुकी है। हमने लिया कॉस फाई, लिया। हमारा मंत्र क्या है, क्या काम करने जा रहे हैं हम? थीटा को बदल, बदलना है, यही हमारा काम है, हमारा दूसरा कोई काम नहीं है। आप तो हमने ये सीख लिया था कि theta is equal to 90 minus phi, ये हमारे पास है। हाँ, ये भूलना मत। जहां कहीं थीटा दिखे वहां क्या चिपकाना है अपने को, ये याद रखना है। जहां भी थीटा दिखे वहां चिपकाना है 90 माइनस फाइव। चिपकाएंगे? चलिए ठीक है। कॉस फाई निकाल लिया ए बाय are, जिससे आर निकाल लिया ए बाय कॉस फाई। फिर हमको डीएल चाहिए था, हमने डीएल को देखा, लेकिन हमको डीएल फाई के रेस्पेक्ट में चाहिए था। तो फाई का अपोजिट कौन है? डीएल। एल कहां है? फाई के अपोजिट है ना। अपोजिट वाला कौन सा फॉर्मूला आता है? टैन थीटा। तो हमने टैन लिया। आप समझे आप मेरी बात? तो हम टैन फाई पे आए, एल अपॉन ए पे आए, ए को यहां भेजा, एल मिला, उसको डिफ्रेंशिएट किया, A sec square D, sec square phi d phi मिला। किसे किसे समझ में आ गई ये बात? इतनी समझ में आ गई है? प्लीज जल्दी नोट करिए। हर रोज आंसर करती है, सटासट आंसर करती है। पीछे बैठती थी तब भी कई बोले आंसर करेगी। चलिए अब हम लोग पढ़ेंगे इसको आगे, ध्यान से, ध्यान से सुनना। अब हमारे पास में ये वैल्यूज आ गई है। दिमाग ने दो चीजों को झाड़ू लगा के सॉल्व कर लिया है कि आर की वैल्यू आ गई है ए अपॉन कॉस फाई, और वहीं डीएल की भी वैल्यू आ गई हमारे पास, आपने लिखी है देख लो, A sec square phi d phi.
तीसरी जो वैल्यू यहाँ बहुत ज्यादा काम की है वो थीटा है, कि जहाँ कहीं थीटा दिख जाएगा अपन क्या चिपकाएगा, 90 माइनस। तो आयो भाइयों इसमें चेक करते हैं क्या क्या कर सकते हैं। डीबी के जगह डीबी है ना, देखो इधर, हाँ mu naught upon four pi. भाई आय का तो कोई दूसरा कुछ है नहीं, आय तो आय, करंट तो करंट होता है। डीएल आ गया, बोलो डीएल के जगह ए सेक्स स्क्वायर फाई। भाई ये सब तो बहुत बहुत बार अप्लाई किया है ना, सब्सटीट्यूट पुट बट मेथड है ना, किया है, वही तो करना है। ए सेक्स स्क्वायर फाई किसकी वैल्यू, अब देखना आगे, अब आगे देखना, साथ में क्या है, साइन थीटा। साइन तो लिख दिया मैंने, मैं थीटा नहीं लिखूँगा, मैंने बोला था कि थीटा का मंत्र है फाई में बदलना है, तो मैं थीटा के जगह, थीटा के जगह क्या लिखने वाला हूँ, 90 माइनस फाइव। तो आ गया भाई 90 माइनस फाइव, यही तो काम था। ऑनलाइन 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 लेक्चर करने वालों बताओ समझ रहा है कि नहीं? अगर आपको यहाँ क्लास में नहीं दिख रहा है इधर इधर उधर हो जाओ बेटा, पर समझो इसको। खत्म नहीं हुआ है, आर स्क्वायर है, आर स्क्वायर है, आर स्क्वायर है, हमारे पास आर है, आर कितना है बोलो, ए अपॉन, तो आर स्क्वायर क्या होगा भाई साहब, आर स्क्वायर होगा A square upon cos square phi. So हम यहाँ पर लिखेंगे आर स्क्वायर के जगह क्या लिखेंगे बोलो, समझ रहा है ना पक्का, मैंने ये सब यहाँ लिखा है, समझ रहा है ना। तो हम आर स्क्वायर के जगह लिखेंगे ए स्क्वायर अपॉन, बोलो चमका। दोस्तों इसी स्टेप में मैं और एक दूसरा मॉडिफिकेशन करने जा रहा हूँ। कभी भी अगर B square upon C square लिखा है तो क्या मैं उसको B square into one upon C square लिख सकता हूँ? हाँ, क्योंकि बी स्क्वायर वन जा B square upon C square. क्या तुमको कुछ कहानी समझी मैं क्यों ऐसा बोल रहा हूँ? सोचना है तो सोच सकते हो पैसे। हाँ बोलो, exactly, very good very good, सही बात है। अब यहाँ देखो, यहाँ है A square upon cos square phi, है ना, है ना। अगर मैं A square upon cos square phi को लिखता हूँ A square into one upon, तो don't forget one upon cos theta is sec theta. One upon cos theta क्या होता है, सेक थीटा। तो one upon cos square theta क्या होगा, sec square theta. Yes yes yes, सही है। तो यहाँ one upon cos square theta की जगह क्या आने वाला है बच्चों बोलो, sec square theta. One upon cos square theta is equals to, ये याद रखना ठीक है, ये स्टेप यहाँ पे यूज कर रहा हूँ। तो ये कितना हो गया बोलो फिर, sec square theta, five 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 five, यही तो मंत्र था। तो अब आ गया सेक्स स्क्वायर फाइव। अब क्या लगता है काट दिया जाए, सेक्स स्क्वायर फाइव गया, सेक्स स्क्वायर फाइव गया।
हाँ ए भी गया, यस सही जवाब, प्रेजेंट हैं आप लोग। ए ए कैंसल। अब जो बच गया उसकी कहानी आगे बढ़ाऊं तो देखो dB is equals to mu naught upon four pi I, हाँ एक एक बताओ, आई डी फाई, वाह क्या बात है, डी फाई। मत भूलो sine 90 minus theta is equal to cos theta. Sine 90 minus theta क्या होता है? कॉस थीटा। पर यहां पे थीटा नहीं, यहां पे फाई, तो sine 90 minus phi cos phi, समझा का है पक्का? तो sine 90 minus phi cos phi upon A बचा है, अभी भी बचा है, सही जवाब है ए। तो बेटा हमें डीबी की वैल्यू क्या क्या मिल गई है आपके सामने है, ये डीबी की वैल्यू है, बीबी की वैल्यू नहीं है। देखिए क्या क्या है, dB is equal to mu naught upon four pi I d phi cos phi upon A. Sir इस डी फाई का क्या करेंगे? वेरी गुड। अगर आप तू आज धड़ाधड़ गोली चला रहा है यार, वाह, एक दिन की बात इतनी स्ट्रांग ले ली तूने, वेरी गुड। अपने को डीबी नहीं चाहिए, डीबी किसी को नहीं चाहिए, अपने को बी चाहिए। क्या चाहिए? बी चाहिए। अपने को डीबी नहीं चाहिए, अपने को बी चाहिए, बी। तो इंटीग्रेट करेंगे ना, तो अगर इंटीग्रेट करेंगे तो कॉस फाई के साथ डी फाई होगा, तभी तो वो इंटीग्रेट होगा। बोलो चमका, इसलिए वो डी फाई बचा रह गया। कहानी समझ में आई यहां तक की? पक्का यहां तक की कहानी समझ में आई? यहां यहां जो जो चीजें यूज की है मैं लिख देता हूं, बोलो one upon cos square phi is equal to sec square phi, ये भी यूज किया है। और यहां पे एक फॉर्मूला यूज किया था साइन 90 माइनस, एक मिनट ये 9 हो गया था, ए, थीटा नहीं, 90 माइनस फाई इज, ये दो चीजें मैंने यूज की है, यहां तक बताया है, समझ में आया है तो जल्दी से लिख डालो, इसके आगे की कहानी बताता हूं, जल्दी करो। अपॉन ए कर दिया ऑन, डीबी इज इक्वल्स करना नहीं था, dB is equals to mu naught upon four pi I d phi cos phi upon A, ये स्टेप हमें यहां पर मिली, ठीक है। अब हम इसको अरेंज कर सकते हैं, हम डी फाई को बाद में लिख सकते हैं ना, कॉस फाई पहले लिख सकते हैं, तो ये बेटर ज्यादा लगेगा, कॉस फाई डी फाई ऐसा हो जाएगा, हो जाएगा। अब सर इंटीग्रेट कहां से कहां करोगे बताता हूं। देखो दोस्तों, ये वायर था, ये पॉइंट पी था, ये पोजीशन वेक्टर आर था, या जो जो है बोलते चलो, ये परपेंडिकुलर था, ये थीटा था, कूलर नहीं कूलर, ये फाई था और ये थीटा था, ये क्या था 90। अब देखो इसे अगर हम रेफरेंस मान लें तो यहां से जहां वायर स्टार्ट हुआ है, दिख रहा है, क्योंकि हमको पूरे वायर के लिए चाहिए। बोलो बात समझ में आ रही है? तो हम यहां से यहां का ये जो बड़ा वाला एंगल मानेंगे इसको फाई वन ले लेंगे। क्या ले लेंगे? यहीं से स्टार्ट करना, ये बीच की लाइन मत देखो, ये लाइन मत देखो, आपको ये एंगल लेना है फाई वन। बात समझ में आई? लोअर लिमिट, और फिर यहां जो एंगल आप लेंगे इसको क्या लेंगे बोलिए? बोलो बोलो, नहीं समझा? समझ में आ रही है बात? तो अब यहां एंगल बनाओ, चलो यहां एंगल बनाओ। ये देखो कैसे करोगे, एक्सक्यूज मी, ये जो यहां से यहां से यहां तक आएगा वो एंगल क्या होगा? ओके दोस्तों, यहां से यहां का एंगल क्या होगा? समझ गए आप हमें कहां से कहां इंटीग्रेट करना है? बात समझ में आ गई है? चलिए डायग्राम याद हो गया होगा। अब हम इंटीग्रेशन करने के लिए तैयार हैं। तो देखो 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 देखो, प्लीज देखो, integration of dB is equal to integration of mu naught upon four pi I cos phi d phi upon A. भाई साहब जो बिना काम के हैं उनको निकालो। Mu naught upon four pi I upon A बाहर क्या हो जाएगा? Mu naught upon four pi I upon A integration of cos phi upon नहीं, अपॉन नहीं है, सही है। लोअर लिमिट क्या बोला मैंने? फाइव वन। अपर लिमिट क्या बोला मैंने? और याद करो लेक्चर के स्टार्टिंग में बोला था कुछ लोअर करंट की डायरेक्शन ऊपर है, कुछ नेगेटिव पॉजिटिव की बात की थी, याद आया? इसे लेंगे माइनस, इसे लेंगे प्लस। किसे किसे समझ में आया? हाथ ऊपर करो, बताओ जल्दी से। लोअर लिमिट अपर लिमिट समझ में आ गई? तो lower limit minus five one, upper limit plus five. Minus कैसे, क्या ऊपर जा रहे हैं बेटा, उसको क्यों माइनस, करंट भी तो उधर जा रहा है। तो ये lower limit minus five one है और ये अपर लिमिट क्या है बोलो? यस, ठीक है, समझ गए आप। अब हमको डायग्राम की कोई जरूरत नहीं, जिनकी जरूरत नहीं उनको मिटा देते हैं ये लोग। देखो हो गया, अब समझो इनका काम हो गया है भाई साहब। अब ये बस अपने को आंसर देने वाले। डीबी का इंटीग्रेशन अपने को पता है क्या आता है, बी। अब अपना बी आ चुका है, देखो बस इसको सॉल्व करते आना चाहिए। कॉस फाई का integration sine phi, sine phi, cos phi का इंटीग्रेशन लिखे हाँ या ना, तो क्या आएगा बताओ, बोलो। बी इज इक्वल टू, अरे हाँ तो ये माइनस हो जाएगा, मल्टीप्लाई होगा, minus mu naught upon four pi. बताओ आगे, ये माइनस है ना बेटा, अंदर माइनस मल्टीप्लाई कर दोगे ना आप। बोलो म्यू नॉट अपॉन, यहां क्या आ जाएगा, साइन फाई आएगा। अब पहले कौन सा लिमिट लगाओगे? अपर, बाद में माइनस लो, पता है ना ये, पहले फाई के जगह अपर लिमिट माइनस फाई के जगह पे, तो क्या आएगा बोलो? Sine phi two minus sine phi one. समझ गए? बाहर क्या लगा था? माइनस, माइनस माइनस, नहीं समझा अब भी। Sine phi two plus sine phi one, clear है इतना? क्या हो गया? कहां है? हाँ हाँ हाँ, ये आई अपॉन ए लिख दो यहां पे, mu naught upon four pi I upon A. अब क्लियर हुआ? ठीक है, ये आई अपॉन ए हम भूल गए थे। अब ध्यान से सुनिए, माइनस आता है, माइनस का माइनस करते हो तो क्या हो जाता है? प्लस होता है। हमने sine phi two plus sine phi one, यही हमारा फाइनल आंसर आएगा बी का, और यही हमारा टारगेट था। आप फाइनल आंसर में देखो थीटा को किसमें बदल दिया गया है, किसमें बदला है, समझा? जल्दी से छापिए। हाँ कुछ नहीं।